हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Educated Bharat में। आज हम most important टॉपिक देखने वाले हैं जो है प्रमुख शासक और उनकी उपाधि। इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में बहुत अधिक बनते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि आगे भी आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ मिलते रहें। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए सिकंदर सानी। तो सिकंदर सानी की उपाधि अलाउद्दीन खिलजी के पास है। कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि सिकंदर सानी की उपाधि किसके पास थी, तो अलाउद्दीन खिलजी ने सिकंदर सानी की उपाधि धारण की थी। इसके बाद है हजरत आला। हजरत आला की उपाधि शेरशाह सूरी के पास थी। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, हजरत आला की उपाधि किसके पास थी, तो शेरशाह सूरी के पास। इसके बाद है शेर अफगान। ठीक है, शेर अफगान की उपाधि अली कुली बेग। अली कुली बेग ने शेर को मारा था, इसी उपलक्ष्य में उन्हें शेर अफगान की उपाधि से नवाजा गया था। इसके बाद है महाराज की उपाधि, तो ये खारवेल के पास थी। किसके पास? जो राजा खारवेल थे उन्होंने महाराज की उपाधि धारण की थी। इसके बाद है विक्रमादित्य और शकारी, ये किसके पास थी ये उपाधि, तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय। देखिए जो गुप्त वंश के शासक हैं उन्होंने बहुत सारी उपाधियां धारण की थी और उनकी उपाधियां बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछी भी जाती है। तो विक्रमादित्य किसके पास थी, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के पास। इसके बाद नेक्स्ट है उलुग खां। उलुग खां की उपाधि किसके पास थी, तो बलबन के पास उलुग खां की उपाधि थी। नेक्स्ट मलिक। देखिए मलिक जो उपाधि थी ये कुतुबुद्दीन ऐबक की उपाधि थी। ठीक है, छत्रपति ये तो सभी को पता होगा, शिवाजी की उपाधि थी छत्रपति, तभी हम उनके नाम के आगे छत्रपति शिवाजी लगाते हैं। इसके बाद नूरजहां उपाधि किसके पास थी, तो ये जो जहांगीर की बेगम थी मेहरुन्निसा, उन्हें उनकी खूबसूरती को देखते हुए जहांगीर ने उन्हें नूरजहां की उपाधि से नवाजा था। इसके बाद महाराजाधिराज की उपाधि चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के पास महाराजाधिराज की उपाधि थी। इसके बाद देखिए महेंद्र आदित्य की उपाधि किसके पास थी, तो कुमार गुप्त के पास महेंद्र आदित्य की उपाधि थी। इसके बाद कर्मादित्य, कर्मादित्य उपाधि जो है ये स्कंद गुप्त की उपाधि थी। ठीक है, आपको याद रखना है। देखिए महेंद्र आदित्य, कर्मादित्य बहुत पूछा जाता है, महाराजी महाराजाधिराज ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। जितने भी गुप्त वंश के शासक हैं उनकी उपाधि बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। इसके बाद देखिए परम भट्टारक और शिला आदित्य, ये किसके पास थी ये उपाधियां, तो ये हर्षवर्धन की उपाधियां थी, परम भट्टारक और शिला आदित्य। इसके बाद अग्रभोज, अग्रभोज बहुत पूछा जाता है। अग्रभोज की उपाधि किसके पास थी, तो घनानंद। ठीक है, घनानंद ने धारण करी थी अग्रभोज की उपाधि। इसके बाद है परमेश्वर और दक्षिणापथेश्वर, ये दोनों ही उपाधियां पुलकेशिन द्वितीय ने धारण की थी। ठीक है, आपको याद रखना है, पूछा जाता है पुलकेशिन द्वितीय के बारे में बहुत क्वेश्चन बनते हैं, तो ये आपको इसकी उपाधि के बारे में याद रखना है। फिर है नरकेसरी, तो नरकेसरी की उपाधि विजयालय के पास थी। ठीक है, विजयालय के ने धारण करी थी नरकेसरी की उपाधि।
उसके बाद उत्तरापथ स्वामी, तो उत्तरापथ स्वामी की उपाधि धर्मपाल ने धारण की थी, ठीक है, ये पूछा गया है कई बार, इसलिए आपको याद रखना है। इसके बाद देखिए आंध्र भोज, यहाँ पे अग्र भोज था जो घनानंद थे, जबकि आंध्र भोज या अभिनव भोज की उपाधि किसने धारण की थी? तो कृष्ण देव राय ने धारण की थी आंध्र भोज और अभिनय भोज की उपाधि। इसके बाद है गाजी और कलंदर, तो गाजी और कलंदर ये दोनों ही उपाधि बाबर के पास थी, ठीक है, आपको याद रखना है, ये most important है, कई बार पूछा गया है। सिपह सलार ये उपाधि किसके पास थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक की उपाधि थी सिपह सलार की। अमित्रघात, अमित्रघात ये most important है, कई बार पूछा गया है, बिंदुसार ने धारण की थी अमित्रघात की उपाधि। यहीं पर यमीन उल मिल्लाह ये महमूद गजनबी की, ठीक है, यमीन उल मिल्लाह ये भी महमूद गजनबी की और यामिन उल हिल्ला ये भी महमूद गजनबी की उपाधियां थी। इसके बाद राज परमेश्वर, तो हरिहर द्वितीय, ठीक है, हरिहर जो विजयनगर साम्राज्य के हरिहर द्वितीय थे, उन्होंने राज परमेश्वर की उपाधि धारण की थी। इसके बाद है बुत शिकन, बुत शिकन यानी मूर्तियों को तोड़ने वाला, तो ये उपाधि भी महमूद गजनबी के पास थी, ठीक है, बुत शिकन यानी कि मूर्तियों को तोड़ने वाला। फिर खान बाबा या खां बाबा, तो बैरम खान, ठीक है, बैरम खान जिन्होंने अकबर का संरक्षण किया था, उन्हें ही खान बाबा की उपाधि दी थी अकबर ने। इसके बाद राष्ट्रीय सम्राट, तो राष्ट्रीय सम्राट की उपाधि अकबर के पास है, ठीक है, अकबर को राष्ट्रीय सम्राट के नाम से जाना जाता है। प्रियदर्शी या देव प्रियदर्शी ये नाम अशोक का है, ठीक है, अशोक के पास ये उपाधि है, तो आपको ये याद रखना है। गंगेकोड चोल, तो राजेंद्र प्रथम, ठीक है, जो चोल वंश के राजेंद्र प्रथम थे, उन्होंने गंगकोट चोल की उपाधि धारण की थी। इसके बाद भारतीय नेपोलियन की उपाधि किसके पास थी? तो समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन के नाम से जाना जाता था। इसके बाद है कविराज, तो कविराज की उपाधि समुद्रगुप्त के पास, ठीक है, समुद्रगुप्त ने धारण की थी कविराज की उपाधि। इसके बाद वातापी कोंड, वातापी कोंड एक most important है, ये उपाधि पूछी जाती है, तो नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा वातापी कोंड की उपाधि धारण की गई थी। फिर है मृगना मृगराज, तो मृगराज की उपाधि विक्रमादित्य द्वितीय, आपको याद रखना है विक्रमादित्य द्वितीय ने मृगराज की उपाधि धारण की थी। अमीर उल मोमिन मोमिनिन ये इल्तुतमिश की उपाधि थी, ठीक है, आपको याद रखना है अमीर उल मोमिनिन इल्तुतमिश ने ये उपाधि धारण की थी। इसके बाद है शाह इकबाल, तो दारा शिकोह को शाह इकबाल भी कहा जाता था, मतलब शाह इकबाल की इन्होंने उपाधि धारण की थी। इस्लाम आदिल, इस्लाम आदिल की उपाधि अकबर के पास थी। इसके बाद है नाना साहब, तो देखिए नाना साहब की उपाधि बहुत पूछी जाती है, बालाजी बाजीराव के पास नाना साहब की उपाधि थी। इसके बाद जहांगीर, तो सलीम जो अकबर का बेटा था उसे जहांगीर की उपाधि दी गई थी।
इसके बाद है इब्राहिम शाह, तो जो इब्राहिम लोदी था जिसकी बाबर से युद्ध हुआ था जिसका, उसने इब्राहिम शाह की उपाधि धारण की थी। इसके बाद गुण समंदर, तो गुण समंदर के नाम से लाल खां जाने जाते थे, ठीक है, लाल खां गुण समंदर के नाम से जाने जाते थे। फिर खान खाना, तो खान खाना महावत खां, महावत खां को उपाधि दी गई थी खान खाना की। इसके बाद नादिर उज़म्मा, नादिर उज़म्मा की उपाधि अबुल हसन को दी गई थी। इसके बाद देखिए नासिर उल अस, तो ये जो उपाधि है ये उस्ताद मंसूर के पास थी। फिर जरी कलम बहुत पूछा जाता है, जरी कलम मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को जरी कलम की उपाधि दी गई थी। फिर पूछा जाता है शीरी कलम, जरी कलम और शीरी कलम most important है। शीरी कलम की उपाधि अब्दुल समद के पास थी, ये most important है, दोनों बहुत पूछा जाता है। इसके बाद है कवि प्रिय, तो कवि प्रिय की उपाधि बीरबल के पास थी, बीरबल को दी गई थी कवि प्रिय की उपाधि। इसके बाद है लाख बख्श, तो लाख बख्श की उपाधि जो लाखों का दान करने वाला होता है वो लाख बख्श होता है, ये उपाधि कुतुबुद्दीन ऐबक के पास थी। इसके बाद है मलिक उल गाजी, मलिक उल गाजी की उपाधि धारण की थी गयासुद्दीन तुगलक ने। यहीं पे दोस्तों सारी इंपॉर्टेंट जितनी भी उपाधियां थी वो हमने इस वीडियो में कंप्लीट कर ली हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।